Yes people, good morning to all of you. Good morning, good afternoon, good evening. जो भी जब लेक्चर सुन रहा है उसके हिसाब से कैसे हो सब लोग? होप सो आप सब लोग बहुत बढ़िया रहोगे और मैं बता दूं मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो आज आपका स्वागत है अगले रिवीजन लेक्चर में और हम आज रिवाइज करने वाले हैं छोटे छोटे topic that is related to the taxation of various entity. सबसे पहला POLITICAL PARTY। अब एक बात बताओ, POLITICAL PARTY पे टैक्स कैसे लगता है? एक सेक्शन हुआ करती है थर्टीन ए और थर्टीन ए ये बोलती है POLITICAL PARTY की जितनी भी इनकम होती है वो सब एग्जेम्प्ट होती है, लेकिन पीजीबीपी की इनकम टैक्सेबल है। तो POLITICAL PARTY के लिए जितनी भी इनकम होती है वो सब एग्जेम्प्ट हो जाती है, सिर्फ पीजीबीपी का इनकम है वही टैक्सेबल है, बाकी कोई टैक्सेबल नहीं है। सैलरी का इनकम हो नहीं सकता, हाउस प्रॉपर्टी का इनकम, कैपिटल गेन और अदर सोर्सेज का इनकम एग्जेम्प्ट है, सिर्फ पीजीबीपी का इनकम है वो टैक्सेबल है। अब एक चीज समझना, मेन जो इनकम होती है पॉलिटिकल की पार्टी की, दैट इज फ्रॉम डोनेशन। तो डोनेशन को ये लोग डोनेशन नहीं बोलते, वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन बोलते हैं। तो क्या वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन भी एग्जेम्प्ट होगा? आंसर इज यस। लेकिन एक चीज समझना, POLITICAL PARTY की इनकम एग्जेम्प्ट है लेकिन उससे रिलेटेड कुछ कंडीशंस होती है। पहली कंडीशन तो यह है कि उसको अपनी बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करनी पड़ेगी और उसकी ऑडिट करवानी पड़ेगी, ठीक है। तीसरी चीज, एक चीज समझना, यहाँ पे बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करनी पड़ेगी, उसकी ऑडिट करवानी पड़ेगी। और तीसरी चीज ये कि अगर POLITICAL PARTY को कोई डोनेशन मिल रहा है वो ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा का है, अगर डोनेशन मिल रहा है वो ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा का है तो उसका रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा। जो POLITICAL PARTY है उसको उसका रिकॉर्ड है वो मेंटेन करना पड़ेगा। एंड एक और चीज समझना, POLITICAL PARTY को अगर डोनेशन मिल रहा है वो टू थाउजेंड रुपीज से ज्यादा का है तो उस केस में उसको account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system through bank account और any other electronic mode as may be prescribe, उसी से POLITICAL PARTY एक्सेप्ट कर सकती है। तो देखो, डोनेशन से रिलेटेड दो चीजें आप याद रखना कि POLITICAL PARTY को ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज से ज्यादा का डोनेशन मिलता है तो उसका रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा, एंड टू थाउजेंड से ज्यादा का डोनेशन है तो वो account pay cheque, account pay demand draft, any mode of electronic clearing system through bank account और any other mode as may be prescribe या इलेक्टोरल बॉन्ड से ले सकते हैं, या फिर इलेक्टोरल बॉन्ड है उसी से ले सकते हैं। अब एक चीज समझना, एक POLITICAL PARTY को अगर सपोज ट्वेंटी थाउजेंड से ज्यादा का, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का फाइव लोगों ने डोनेशन दिया, तो फाइव लोगों ने twenty five, twenty five, twenty five, so one lakh twenty five thousand दिया, उसका रिकॉर्ड मेंटेन नहीं है। तो क्वेश्चन ये आता है, POLITICAL PARTY की जितनी भी इनकम है वो सब टैक्सेबल हो जाएगी या सिर्फ जो वायलेशन वाला पार्ट है वही टैक्सेबल हो जाएगा? तो इंस्टीट्यूट है, इंस्टीट्यूट ने ये व्यू ले रखा है कि ओनली जो वायलेशन वाला पार्ट है वही टैक्सेबल होगा। तो देखो, कहीं पे जहां पे वायलेशन होता है तो जो वायलेशन वाला पार्ट है वो टैक्सेबल हो जाएगा, बाकी वाली इनकम है वो POLITICAL PARTY की एग्जेम्प्ट ही रहेगी। अब एक और चीज समझना, जब आप POLITICAL PARTY को डोनेशन देते हो तो आपको एटीसीसी, आपको एटी जीजीसी या जीजीबी में डिडक्शन मिलता है। अब एक बात समझना, एटी जीजीबी में किसको मिलता है? इंडियन कंपनी को, बाकी जीजीसी में मिलता है, हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाता है। तो जब भी आप POLITICAL PARTY को डोनेशन देते हो तो आपको डिडक्शन मिलता है, हंड्रेड परसेंट डिडक्शन मिल जाता है एटी जीजीबी जीजीसी में। लेकिन एक चीज समझना, वहां पे कंडीशन होती है कि donation should be made by any mode other than cash. Cash में डोनेशन नहीं करना, बाकी किसी भी मोड में आप डोनेशन करोगे चलेगा। उसके बाद next topic is related to electoral trust. अब एक बात समझना, ELECTORAL TRUST जो होता है वो ELECTORAL TRUST को इस साल जितना भी डोनेशन मिलता है, वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन मिलता है, वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा अगर उन्होंने 95% और मोर उस डोनेशन का ELECTORAL TRUST ने 95% और मोर जो भी डोनेशन है उसका POLITICAL PARTIES को बांट दिया। तो मैंने बोला कि ELECTORAL TRUST को जो भी इस बार वॉलंटरीली कंट्रीब्यूशन मिलता है या डोनेशन मिलता है इस साल, वो उसका 95% और मोर अगर उन्होंने POLITICAL PARTY को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो जो भी उनको डोनेशन मिला वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। लेकिन एक चीज समझना, मैंने बोला 95% और मोर किसका पता है, इस साल जो डोनेशन मिला as well as the accumulated from last year. अगर लास्ट ईयर का कोई एक्यूमुलेशन वगैरह चला आ रहा है तो वो एक्यूमुलेटेड अमाउंट और इस साल डोनेशन मिला उसका अगर 95% और मोर POLITICAL PARTY को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो जो भी उनको डोनेशन मिला वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा ड्यू टू सेक्शन 13 बी। अब एक चीज समझना, I can take one example. Suppose हुआ क्या कि इस साल में ELECTORAL TRUST को 100 करोड़ का डोनेशन मिला, उन्होंने 96 करोड़ डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो पूरा 100 करोड़ है वो आपका हो जाएगा एग्जेम्प्ट करके, ठीक है। अब एक बात समझना, नेक्स्ट ईयर what happened कि 4 करोड़ का एक्यूमुलेशन है, नेक्स्ट ईयर 200 करोड़ का डोनेशन मिला तो 204 करोड़ का 95% और मोर, 95% और मोर अगर नेक्स्ट ईयर आपने डिस्ट्रीब्यूट किया, लेकिन नेक्स्ट ईयर आप जो 95% लोगे वो किसका लोगे, 204 का लोगे, क्योंकि नेक्स्ट ईयर 200 करोड़ मिला, 4 ईयर इस साल का एक्यूमुलेशन चल रहा है, तो 204 करोड़ का 95% और मोर अगर POLITICAL PARTY को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो उस केस में आपको जो 200 करोड़ डोनेशन मिला था वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। एक और चीज समझना, यहां पे ELECTORAL TRUST जो है उसको सिर्फ डोनेशन एग्जेम्प्ट होता है। ELECTORAL TRUST को जो भी दूसरी इनकम होती है, जैसे मान लो ELECTORAL TRUST को बैंक एफडी पे वगैरह इंटरेस्ट मिला तो वो सब टैक्सेबल हो जाएगा। अब एक और चीज समझना, आप जब डोनेशन देते हो ELECTORAL TRUST को या POLITICAL PARTY को तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मतलब आप या POLITICAL PARTY को डोनेशन दो या ELECTORAL TRUST को डोनेशन दो, आपको जीजीबी जीजीसी में डिडक्शन है वो मिल जाएगा। लेकिन कंडीशन यही होती है कि भैया आपको डोनेशन जो देना है वो any mode other than cash देना है, आप कैश में डोनेशन नहीं दे सकते। अब एक और चीज समझना, जो ELECTORAL TRUST है ना वो ELECTORAL TRUST किस किस से डोनेशन नहीं ले सकता। पहली चीज तो मैं बता दूं, ELECTORAL TRUST है ना वो सिर्फ अकाउंट पे ही चेक, अकाउंट पे demand draft, any mode of electronic clearing system से ही डोनेशन ले सकता है। इसका मतलब ये हुआ ELECTORAL TRUST कैश में डोनेशन नहीं ले सकता। अब एक और चीज समझना, ELECTORAL TRUST किसी भी ऐसे इंडिविजुअल से डोनेशन नहीं ले सकता जो इंडियन सिटीजन नहीं है, कोई भी बाहर का सिटीजन है उससे डोनेशन नहीं ले सकता, एज वेल एज द किसी दूसरे ELECTORAL TRUST से भी डोनेशन नहीं ले सकता, और ELECTORAL TRUST है वो किसी भी गवर्नमेंट कंपनी से डोनेशन नहीं ले सकता, as well as the foreign sources से कोई डोनेशन आ रहा है तो वो नहीं ले सकता। तो मैंने क्या बोला, ELECTORAL TRUST कैश में डोनेशन नहीं ले सकता। दूसरी चीज, नॉन सिटीजन पर्सन जो है उससे डोनेशन नहीं ले सकता, गवर्नमेंट कंपनी से डोनेशन नहीं ले सकता, दूसरे ELECTORAL TRUST से डोनेशन नहीं ले सकता, एज वेल एज द जो फॉरेन फंडिंग से डोनेशन है वो भी नहीं ले सकता। उसके बाद next part is the taxation of firm and LLP. Partnership firm और LLP पे कैसे टैक्स लगता है, तो देखो मैंने बोलूं पार्टनरशिप फर्म और LLP के लिए टैक्स रेट रहती है 30%। यहां पे सरचार्ज लगेगा 12% की रेट से अगर पार्टनरशिप फर्म और LLP का इनकम है वो 1 करोड़ से ज्यादा है। So if total income is more than 1 crore तो सरचार्ज लगेगा 12% की रेट से। हेल्थ एंड एजुकेशन सेस है वो हमेशा लगेगा। लेकिन एक चीज समझना, जो स्पेशल रेट्स की इनकम है वो स्पेशल रेट से ही टैक्सेबल होती है। जैसे LTCG 112A वाला तो 10%, LTCG 112 वाला है 20%, STCG 111A वाला है तो वो 15% से ही टैक्सेबल होगा। अब एक चीज समझना, जब पार्टनरशिप फर्म है वो अपनी इनकम पे टैक्स भर देती है तो पार्टनर के हाथ में जो शेयर्स मिलता है वो शेयर पूरा एग्जेम्प्ट होता है। जो पार्टनर को शेयर मिलता है पार्टनरशिप फर्म से वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाता है।
अब एक और चीज समझना, पार्टनरशिप फर्म जो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट देती है पार्टनर को वो अलाउ होता है, लेकिन कितना अलाउ होता है, एक सेक्शन 40 बी का लिमिट दे रखा है जो अभी अपन डिस्कस करेंगे, 40 बी के लिमिट के हिसाब से अलाउ हो जाता है। और मैं बता दूँ जितना अलाउ होता है पार्टनरशिप फर्म को इंटरेस्ट एंड रेम्यूनरेशन, उतना का उतना पार्टनर के हाथ में टैक्सेबल होता है। और मैं बता दूँ पार्टनर के हाथ में जो टैक्सेबल होता है वो पीजीबीपी हेड में टैक्सेबल होता है। तो पार्टनर को कोई भी सैलरी मिलता है, कमीशन मिलता है, बोनस मिलता है, रेम्यूनरेशन मिलता है, इवन इंटरेस्ट मिलता है, इवन उनको इंटरेस्ट मिलता है, that will be taxable under the head PGBP, वो पीजीबीपी हेड में टैक्सेबल हो जाता है। अब एक और बात समझना, पार्टनरशिप फर्म के जो लॉसेस होते हैं वो पार्टनरशिप फर्म ही कैरी फॉरवर्ड करती है, पार्टनर को डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते हैं। और पार्टनरशिप फर्म और LLP में मैं बता दूँ टैक्सेशन इनकम टैक्स में सेम है, कोई फर्क नहीं है, सिर्फ एक ही फर्क है जो सेक्शन 44 एडी होती है 6% 8% वाली, that is applicable to partnership firm but it is not applicable to LLP. अब एक बात समझना, पार्टनरशिप फर्म जो होती है वो पार्टनर को रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट देती है तो पार्टनरशिप फर्म को अलाउ होता है, पी एंड एल के डेबिट में डाल सकते हैं। लेकिन मैं बताऊँ कितना अलाउ होता है, कैसे अलाउ होता है, उसके लिए पाँच कंडीशन है। पहली कंडीशन यह है कि पार्टनरशिप फर्म ने पार्टनर को जो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दिया, पार्टनरशिप फर्म का मतलब यहाँ LLP भी आ जाता है, ध्यान रखना, ठीक है। तो जो फर्म है उसने जो रेम्यूनरेशन दिया या इंटरेस्ट दिया वो ऑथोराइज बाय डीड होना चाहिए। तो पहली कंडीशन वो डीड में ऑथोराइज होना चाहिए, डीड में लिखा हुआ होना चाहिए तो ही अलाउ होगा, अदरवाइज अलाउ नहीं होगा। दूसरी कंडीशन ये होती है कि अगर रेम्यूनरेशन है वो वर्किंग पार्टनर को दिया तो ही अलाउ है, स्लीपिंग पार्टनर को दिया तो अलाउ नहीं, बट इंटरेस्ट वर्किंग पार्टनर या स्लीपिंग पार्टनर किसी को भी देंगे तो अलाउ है। तो रेम्यूनरेशन ओनली वर्किंग पार्टनर को दिया तो अलाउ है, स्लीपिंग पार्टनर को दिया तो अलाउ नहीं है, बट इंटरेस्ट है वो दोनों को दिया तो अलाउ हो जाएगा। एक और चीज समझना, वर्किंग पार्टनर सिर्फ इंडिविजुअली हो सकता है, किसी भी फर्म में वर्किंग पार्टनर है वो सिर्फ इंडिविजुअल हो सकता है, लेकिन बेटा स्लीपिंग पार्टनर कोई भी हो सकता है। एक और चीज समझना, रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट है वो अलाउ होता है अगर उसको आपने प्रोस्पेक्टिव दिया तो, अगर आपने रेट्रोस्पेक्टिव दिया तो अलाउ नहीं होता। रेट्रोस्पेक्टिव का मतलब ये होता है कि जैसे मान लो हम तीन पार्टनर है और तीन पार्टनर है और हमारे बीच में पार्टनरशिप डीड में कुछ भी लिखा हुआ नहीं था, आज हम फेब मंथ में जाके और डीड को चेंज करते हैं और हम बोलते हैं कि 50,000 का रेम्यूनरेशन मिलना चाहिए और 5% या 10% है वो इंटरेस्ट मिलना चाहिए, लेकिन वो फर्स्ट अप्रैल 2019 से मिलना चाहिए। क्या ये अलाउ है? Answer is no. यहां से आज अगर आप डीड को चेंज कर रहे हो तो आज के बाद आप रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट दोगे वो अलाउ हो जाएगा, लेकिन आज से पहले वाला है वो अलाउ नहीं होता। तो देखो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट अगर आप प्रोवाइड करते हो डीड में तो वो आप प्रोस्पेक्टिवली प्रोवाइड करोगे तो वो अलाउ है, रेट्रोस्पेक्टिवली अलाउ नहीं होता है। उसके बाद एक और चीज समझना, फोर्थ कंडीशन ये होती है इंटरेस्ट कितना अलाउ होता है। तो जो भी पार्टनर का कैपिटल है एंड पार्टनर का लोन, पार्टनर का कैपिटल पार्टनर के लोन पे मैक्सिमम इंटरेस्ट जो अलाउ होता है that is 12% per annum simple interest. 12% per annum simple interest की रेट से अलाउ होता है। तो partners capital and partners loan पे maximum 12% per annum simple interest की रेट से अलाउ होता है। अब एक चीज समझना, एक एग्जांपल ले रहा हूं, समझना बेटा। जैसे एक्चुअल इंटरेस्ट 15% है, डीड में लिखा हुआ है 13%, एक्चुअल इंटरेस्ट 15%, डीड में लिखा हुआ है 13%, मैक्सिमम अलाउ कितना होगा 12%। अब एक बात समझो, डीड में लिखा हुआ है 15 परसेंट, एक्चुअल इंटरेस्ट 9 परसेंट है और मैक्सिमम 12 परसेंट है, अलाउ कितना होगा 9 परसेंट करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना, एक्चुअल इंटरेस्ट 15 परसेंट है, डीड में लिखा हुआ 7 परसेंट है, तो कितना अलाउ होगा, 7 परसेंट अलाउ होगा। तो इन सिंपल वर्ड मैं बोल दूं, जो एक्चुअल इंटरेस्ट दे रहे हो, जो डीड में लिखा हुआ है और maximum 12 percent whichever is lower है वो आपको अलाउ हो जाएगा। तो मैं बताऊं, यहाँ पे पार्टनरशिप फर्म ने पार्टनर को इंटरेस्ट दिया तो वो अलाउ होता है, लेकिन अलाउ कितना होता है पता है, जो भी आपका एक्चुअल इंटरेस्ट है डीड में लिखा हुआ है और maximum 12 percent whichever is lower है, उस रेट से आपको इंटरेस्ट अलाउ हो जाएगा ऑन द पार्टनर कैपिटल और पार्टनर लोन। अब एक और चीज समझना, रेम्यूनरेशन कितना अलाउ होता है। तो मैं बता दूं, पार्टनरशिप फर्म जब पार्टनर को रेम्यूनरेशन देती है तो वो रेम्यूनरेशन अलाउ होता है बुक प्रॉफिट बेसिस पे। अब बुक प्रॉफिट बेसिस पे कितना अलाउ होगा, तो सबसे पहले आप एक काम करो, बुक प्रॉफिट निकालो और बुक प्रॉफिट का जो अप टू थ्री लाख तक का बुक प्रॉफिट है उसका 90 परसेंट और one lakh fifty thousand whichever is higher. तो बुक प्रॉफिट का 90 परसेंट और one lakh fifty thousand whichever is higher और जो बैलेंस बुक प्रॉफिट रहेगा उसका 60 परसेंट, ये दोनों की जो टोटल आएगी ना, it is a maximum allowable remuneration, it is the maximum allowable remuneration. अब एक और बात समझना, यहां बुक प्रॉफिट की जगह अगर बुक लॉस आ जाता है, यहां पे बुक प्रॉफिट की जगह अगर बुक लॉस हो जाता है तो भी क्या रेम्यूनरेशन अलाउ होगा क्या? मैं बताऊं, अगर बुक लॉस आता है तो भी maximum one lakh fifty thousand remuneration allow होगा। तो बुक प्रॉफिट की जगह अगर बुक लॉस आ गया तो भी वन लाख फिफ्टी थाउजेंड का रेम्यूनरेशन है वो अलाउ होगा। तो मैंने क्या बोला, बुक प्रॉफिट लो, बुक प्रॉफिट का पहले अप टू थ्री लाख तक का है, उसका एक काम करो, जितना भी बुक प्रॉफिट है मल्टीप्लाई बाय नाइंटी परसेंट और one fifty whichever is higher और बैलेंस वाला sixty percent, this is the allowable remuneration. अब actual remuneration, allowable remuneration, whichever is lower वाला रहेगा वो आपको अलाउ हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन ये आता है सर बुक प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? तो मैं बता दूं, बुक प्रॉफिट का मतलब बड़ा सिंपल है। आप एक काम करो, सेक्शन 28 से लेके और जितनी 43 तक की जो सेक्शन होती है पीजीबीपी में, उसके हिसाब से आप अपना पीजीबीपी का इनकम निकाल दो। तो इस साल का जो भी पीजीबीपी का इनकम आएगा, लेकिन just before remuneration, remuneration less करने से पहले वाला जो पीजीबीपी का इनकम आएगा that is called book profit. Remuneration less करने से पहले वाला जो पीजीबीपी का इनकम आएगा that is called book profit. अब जो बुक प्रॉफिट जो है, जो पीजीबीपी का इनकम आपका आया है before remuneration, that is called your book profit. तो मैंने क्या बोला, बुक प्रॉफिट का मतलब क्या, आप इस साल का पीजीबीपी का इनकम निकालो but just before remuneration, remuneration less करने से पहले, अगर आपने लेस कर दिया तो वापस उसको एड बैक कर दो। लेकिन एक चीज समझना, यहां पे आप ध्यान रखना, इन्होंने बोला सेक्शन 28 से लेके और 43 तक की सेक्शन है वो सबको फॉलो करते हुए आप एक काम करो, इन सब सेक्शंस को फॉलो करते हुए आप यहां पे पीजीबीपी का इनकम निकालो। तो एक चीज समझना, अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन भी लेस हो जाएगा, क्योंकि अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन जो होता है वो आपको सेक्शन 32 से गवर्न होता है। अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है वो आपका सेक्शन 32 से गवर्न होता है। तो बेटा सेक्शन 32 से अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन जब गवर्न हो रहा है तो उस केस में आप बुक प्रॉफिट कैलकुलेट करते टाइम पुराना जो अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है वो भी आप लेस कर दोगे। You got my point और not? Yes. तो देखो बेटा मैंने क्या बोला, इस साल का पीजीबीपी इनकम निकालो जस्ट बिफोर रेम्यूनरेशन करके, ठीक है, बट पुराना अनएब्सॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन कोई है तो वो आप लेस कर दो। अब एक और चीज समझना, मैंने आपको क्या बोला, इंटरेस्ट मैक्सिमम 12% अलाउ होता है, इंटरेस्ट मैक्सिमम 12% अलाउ होता है, लेकिन मैं अभी जो दो लाइनें बोलने वाला हूं वो बड़ा ध्यान से रखना और ध्यान देना, क्योंकि इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आता है। एक चीज समझना, एक पार्टनर अगर इंडिविजुअल कैपेसिटी पे पार्टनर है और इंटरेस्ट उसको मिल रहा है रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे, तो जितना भी इंटरेस्ट है वो अलाउ हो जाएगा, 12% का लिमिट नहीं लगेगा। दूसरा, अगर कोई पार्टनर रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे पार्टनर है और इंटरेस्ट अगर इंडिविजुअल कैपेसिटी पे मिल रहा है तो भी ये लिमिट नहीं लगेगी, जितना इंटरेस्ट है वो अलाउ हो जाएगा। मतलब इन सिंपल वर्ड में बता दूं आपको कि देखो ये 12% का इंटरेस्ट का लिमिट है, ये लिमिट तभी लगेगा जब पार्टनर इंडिविजुअल कैपेसिटी पे है और इंटरेस्ट भी इंडिविजुअल कैपेसिटी पे मिलता है, या फिर पार्टनर रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे है और इंटरेस्ट भी रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे लगता है, मिलता है, तो ही वाला ये वाला लिमिट लगेगा। मींस मैंने बोला इंडिविजुअल कैपेसिटी पे पार्टनर इंडिविजुअल कैपेसिटी पे इंटरेस्ट मिलता है, लिमिट लगेगा। इंडिविजुअल इंडिविजुअल कैपेसिटी पे पार्टनर रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे इंटरेस्ट मिलता है, लिमिट नहीं लगेगा। रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे पार्टनर रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी से इंटरेस्ट मिलता है, लिमिट लगेगा। रिप्रेजेंटेटिव कैपेसिटी पे पार्टनर इंडिविजुअल कैपेसिटी पे इंटरेस्ट मिलता है तो ये लिमिट नहीं लगेगा। मींस यहां पे इंट्रा कास्ट मैरिज होती है तो लिमिट्स होती है, अगर आपकी इंटर कास्ट मैरिज है तो उस केस में लिमिट नहीं लगेगी। उसके बाद एक और चीज समझना, सेक्शन 78 ये बोलती है कि भैया अगर कोई पार्टनर रिटायर हो जाता है या किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है, अगर कोई पार्टनर रिटायर हो जाता है, किसी भी पार्टनर की डेथ हो जाती है, तो उसके हिस्से के जो लॉसेज है ना वो नो तो, ना तो पार्टनरशिप फर्म कैरी फॉरवर्ड कर सकती है और ना ही वो पार्टनर कैरी फॉरवर्ड कर सकता, वो लॉसेज लैप्स हो जाएंगे। तो मैंने क्या बोला, सेक्शन 78 ये बोलती है कि अगर कोई पार्टनर रिटायर हो जाता है, किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है, अगर कोई पार्टनर रिटायर हो जाता है, किसी पार्टनर की डेथ हो जाती है, तो उसके हिस्से के लॉस है वो ना तो पार्टनरशिप फर्म कैरी फॉरवर्ड कर सकती है और ना ही वो partner carry forward set off कर सकता है, वो लैप्स हो जाएंगे। लेकिन एक बात समझना, ये सेक्शन सिर्फ लॉसेस पे लगती है, अनएब्जॉर्ब्ड डेप्रिसिएशन है तो उसको अपन सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट सेक्शन इज 184। 184 ये बोलती है पार्टनरशिप फर्म को फर्म कब माना जाएगा, जब तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होती है। पहली कंडीशन ये है कि पार्टनरशिप डीड होना चाहिए, दूसरी कंडीशन ये है उसमें पीएसआर मेंशन होना चाहिए, और तीसरी कंडीशन ये है कि जो डीड का कॉपी है वो आपको पहले रिटर्न के साथ में लगाना पड़ेगा। तो मैंने बोला अगर तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो ही, तीन कंडीशन सेटिस्फाइड होती है तो ही फर्म को फर्म माना जाएगा। पहली कंडीशन पार्टनरशिप डीड होना चाहिए, डीड में पीएसआर मेंशन होना चाहिए और डीड का कॉपी है वो रिटर्न के साथ में लगाना पड़ता है। लेकिन प्रैक्टिकल लाइफ में आजकल आप रिटर्न के साथ में नहीं लगाते हो क्योंकि आजकल आप ई रिटर्न फाइल करते हो। अब एक और बात समझना, सेक्शन 185 बोलती है कि अगर 140, 184 का वायलेशन हो गया, 184 का वायलेशन हो गया, या फिर पार्टनरशिप फर्म ने कोई वायलेशन कर दिया 144 में, 144 बैड जजमेंट असेसमेंट हो रहा है, और बैड जजमेंट असेसमेंट कब होता है, जब वो चार केसेस में रिटर्न फाइल नहीं किया, रिया वाला नोटिस आया उसका कंप्लाई नहीं किया, स्पेशल ऑडिट के डायरेक्शन का कंप्लाई नहीं किया, स्क्रूटनी जो नोटिस आया उसका कंप्लाई नहीं किया, तो उस केस में अगर पार्टनरशिप फर्म है उसने 184 की कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं या 144 लग गया, तो उस केस में क्या होगा, पार्टनरशिप फर्म जो रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट पार्टनर को देती है वो अलाउ नहीं होगा। रेम्यूनरेशन इंटरेस्ट जो पार्टनर को देती है पार्टनरशिप फर्म वो अलाउ नहीं होगा, और जब अलाउ ही नहीं हो रहा तो उसके हाथ में टैक्सेबल भी नहीं होगा। उसके बाद सेक्शन 187 ये बोलती है चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन।
अब एक चीज समझना, चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन किसको बोलते हैं पता है? किसी भी फर्म से कोई पार्टनर रिटायर हो रहा है या कोई पार्टनर एडमिट हो रहा है, किसी भी फर्म से कोई पार्टनर रिटायर होता है या फिर कोई पार्टनर एडमिट होता है, but at least one partner continue करता है, at least one partner continue करता है, that is called change in constitution of firm. मैंने क्या बोला, अगर एक पार्टनर एंटर होता है या कोई पार्टनर रिटायर होता है but at least one partner continue करता है, that is called change in constitution of firm. या फिर ऑल पार्टनर कंटिन्यू करते हैं बट उनका पीएसआर चेंज हो जाता है। ऑल पार्टनर कंटिन्यू करते हैं लेकिन उनका पीएसआर चेंज हो जाता है, that is called change in constitution of firm. जैसे एक फर्म थी that is the ABC, तीन पार्टनर थे। अब एक बात समझना, इसमें से ए हट गया और बी सी दो पार्टनर बच गए, it is called change in constitution of firm. ABC थी, उसमें से मान लो ए, ए और बी हट गया और सी जो बचा उसके साथ डी और मिल गया, it is also called change in constitution of firm. लेकिन ए बी सी तीन पार्टनर थे, उसकी जगह डी एफ आ गया, ये चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, ये सक्सेशन है। आप मुझे बोलोगे sir succession change in constitution हमको क्यों पढ़ा रहे हो? देखो जब भी सक्सेशन होता है ना तो उस फर्म के दो रिटर्न जाते हैं उस साल में। सक्सेशन के केस में दो रिटर्न जाते हैं, चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन के केस में एक ही रिटर्न जाता है। तो अगर चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन है तो रिटर्न एक ही जाता है, सक्सेशन के केस में आपके दो रिटर्न जाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट सेक्शन ये होती है, that is the section 188 है, that is jointly and severally liable for the liability of partnership firm. अब एक चीज समझना, पार्टनरशिप फर्म की लायबिलिटी जो होती है उसके लिए पार्टनर है वो तुम्हारी पार्टनर की लायबिलिटी यहाँ पे अनलिमिटेड रहती है, even in case of the LLP. LLP के केस में भी जो पार्टनर है उसकी लायबिलिटी अनलिमिटेड रहेगी for the purpose of the income tax. अब एक चीज समझना, कौन से ईयर के लिए कौन से पार्टनर लायबल रहेंगे, तो जिस ईयर में आप पार्टनर थे उस ईयर के लिए जो भी लायबिलिटी रहेगी उसके लिए आप लायबल हो। जैसे I can take example, तीन पार्टनर थे A B C, A B C तीन पार्टनर थे लास्ट 10 साल से, इस साल में उन्होंने डी को और पार्टनर बना दिया, तो मैं बता दूँ लास्ट 10 साल की जो लायबिलिटी है उसके लिए एबीसी तीन रेस्पॉन्सिबल होंगे और डी जो है वो करंट ईयर की लायबिलिटी के लिए रेस्पॉन्सिबल होगा। Means ABC along with the D is liable for the current year liability और लास्ट 10 साल की लायबिलिटी के लिए सिर्फ एबीसी है वो रेस्पॉन्सिबल रहेंगे। इस साल अगर मान लो आप 5 डेज के लिए पार्टनर रहे और फिर आप निकल गए तो भी इस साल की लायबिलिटी के लिए आप रेस्पॉन्सिबल रहोगे। उसके बाद एक सेक्शन 189 ये बोलती है कि अगर फर्म का डिसोल्यूशन हो जाता है, तो अगर फर्म का डिसोल्यूशन हो जाता है या बिजनेस डिसकंटिन्यू हो जाता है तो उस केस में जो डिसोल्यूशन के टाइम पे फर्म थी उसी के नाम पे अगर असेसमेंट कोई नया होता है तो उसी के नाम से आएगा, असेसमेंट चल रहा है तो उसी के नाम पे कंप्लीट होगा। एक और चीज समझना, जो भी डिसोल्यूशन के टाइम पे पार्टनर रहते हैं उसकी फर्म की जितनी भी लायबिलिटी रहेगी ना उसके लिए वो लाइबल रहेंगे। जैसे I can take one example, ABC तीन पार्टनर थे लास्ट 10 साल से, ठीक है, इस साल डी को पार्टनर बनाया। अब एक बात बताओ, 188 ए तो ये बोलती थी कि D is responsible for only current year liability, लेकिन सेक्शन 189 बोलती है कि अगर डिसोल्यूशन हो गया, डी आते ही डिसोल्यूशन हो गया तो D is responsible for last 10 year liability also, क्योंकि बेटा डिसोल्यूशन के टाइम पे जो भी पार्टनर रहते हैं वो असेट्स उनको मिलती है, तो उसके केस में जितनी भी पार्टनरशिप फर्म की लायबिलिटी रहेगी उसके लिए वो रेस्पॉन्सिबल रहेंगे। तो डिसोल्यूशन के टाइम पे जो भी partner they are responsible for the all liability of the partnership firm. उसके बाद में सेक्शन 167 सी ये बोलती है कि लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के केस में भी पार्टनर है उसकी लायबिलिटी लिमिटेड नहीं रहेगी, अनलिमिटेड रहेगी।
आफ्टर पार्टनरशिप फर्म अब अपन रिवाइज करने वाले हैं business trust, investment fund and securitisation trust. तीन टॉपिक इन अ रो फटाफट हो जाएंगे, ठीक है। चलो सबसे पहले अपन बात करते हैं BUSINESS TRUST की। BUSINESS TRUST दो टाइप के होते हैं, one is the infrastructure investment fund and one is the real estate investment trust. तो infrastructure investment trust and real estate investment trust, अभी तक मैं बता दूं इंडिया में एक ही BUSINESS TRUST है जो अभी तक लिस्टेड हुआ है, that is the Embassy National Park करके, शायद name of the Bangalore base एक कंपनी है, उन्होंने ये बनाया है, ठीक है। चलो अब एक बात बताओ, BUSINESS TRUST में आपको क्या याद रखना पड़ता है? सबसे ऊपर होता है unit holder. Unit holder invest करता है BUSINESS TRUST में और BUSINESS TRUST invest करता है एसपीवी में। Unit holder invest in the business trust, business trust invest करेगा एसपीवी में। अब एक चीज समझना, BUSINESS TRUST की जो यूनिट होती है ना वो लिस्टेड होती है in the recognise stock exchange, जो रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज है उसमें लिस्टेड होती है। अब एक चीज समझना, सबसे ऊपर मैंने क्या बोला? Unit holder. Unit holder किसमें इन्वेस्ट करेगा? BUSINESS TRUST में। BUSINESS TRUST किसमें इन्वेस्ट करेगा? एसपीवी। एसपीवी किसको बोलते हैं? एसपीवी एक इंडियन कंपनी होती है। एसपीवी जो होती है वो एक इंडियन कंपनी होती है और वो इंडियन कंपनी जो एसपीवी रहती है वो एक इंडियन कंपनी होती है और वो Indian company basically real estate business में वगैरह एंगेज होती है, that is called SPV. अब एक चीज समझना, all people please pay attention. यहां पे सबसे ऊपर बोला मैंने यूनिट होल्डर, वो किसमें इन्वेस्ट करेगा? BUSINESS TRUST में। BUSINESS TRUST किसमें इन्वेस्ट करेगा? एसपीवी में। मेरे वर्ड्स पे ध्यान देना। अगर ये BUSINESS TRUST है और BUSINESS TRUST ने एसपीवी के शेयर खरीदे, बोलो क्या खरीदे? शेयर। तो एसपीवी के शेयर खरीदे तो उस केस में क्या होगा कि ये एसपीवी जो है वो BUSINESS TRUST को क्या देगी? डिविडेंड देगी। और BUSINESS TRUST को जब डिविडेंड देगी तो मैं बताऊं उस डिविडेंड पे already SPV dividend distribution tax pay कर देगी। तो डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स पे कर देगी तो वो डिविडेंड BUSINESS TRUST के हाथ में क्या होगा? एग्जेम्प्ट होगा, लेकिन सब्जेक्ट टू 115 बीबीडीए। अगर 115 बीबीडीए लग रहा है तो लगेगा, 10 लाख तक एग्जेम्प्ट है, उसके ऊपर का टैक्सेबल होगा। अब एक चीज समझना, वही डिविडेंड जब यूनिट होल्डर को बांटा जाएगा तो उसके हाथ में पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा अंडर सेक्शन 1023 एफडी। तो मैंने क्या बोला कि अगर BUSINESS TRUST को एसपीवी से डिविडेंड मिलता है तो एसपीवी ऑलरेडी उस पर डीडीटी पे कर देती है, तो यहां पे BUSINESS TRUST के हाथ में वो डिविडेंड एग्जेम्प्ट होगा but subject to section 115 BBDA, और वही डिविडेंड यूनिट होल्डर के हाथ में पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। अब एक चीज समझना, यहां पे BUSINESS TRUST जो है वो BUSINESS TRUST को एसपीवी से अगर मान लो इंटरेस्ट मिलता है, क्या मिलता है? इंटरेस्ट। एसपीवी से अगर इंटरेस्ट मिलता है तो वो इंटरेस्ट जो है ना उस पर पास थ्रू स्टेटस मिलेगा। पास थ्रू स्टेटस का मतलब होता है वो इंटरेस्ट टैक्सेबल हो जाएगा किसके हाथ में? यूनिट होल्डर के हाथ में। That interest will be taxable in hands of the unit holder, वो यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल होगा। अब आप मुझे बोलोगे कि ये इंटरेस्ट BUSINESS TRUST के हाथ में पूरा एग्जेम्प्ट है अंडर सेक्शन 1023 एफसी करके। 1023 एफसी सेक्शन से यहां पे BUSINESS TRUST के हाथ में पूरा एग्जेम्प्ट है and that interest will be taxable in hands of the unit holder. अब एक बात बताओ, यूनिट होल्डर के हाथ में कौन सी रेट से टैक्सेबल होगा? तो अगर non resident foreign company unit holder है तो 5% और अगर अदर है तो नॉर्मल टैक्स रेट से। टीडीएस कटेगा 194 एलबीए में, और टीडीएस कौन सी रेट से कटेगा? अगर non resident foreign company unit holder है तो 5% की रेट से, अदरवाइज नॉर्मल टैक्स रेट की रेट से यहां पे टीडीएस इनकम नॉर्मल टैक्स रेट की रेट से लगेगी टैक्स, और उस पर जो टीडीएस कटेगा वो 10% की रेट से टीडीएस कटेगा। तो देखो बेटा मैंने क्या बोला, all people please pay attention.
सबसे ऊपर unit holder, unit holder will invest in the business trust, business trust will invest in the SPV. SPV से डिविडेंड मिला वो एग्जेम्प्ट है क्योंकि उस पर एसपीवी डीडीटी पे कर देती है, तो BUSINESS TRUST के हाथ में exempt under section 1034 subject to section 115 BBDA and it will be exempt in hands of the unit holder due to section 1023 FD। अब एक बात समझना, BUSINESS TRUST को अगर एसपीवी से इंटरेस्ट मिलता है वो BUSINESS TRUST के हाथ में एग्जेम्प्ट होगा। BUSINESS TRUST के हाथ में exempted due to section, due to section, due to section, कौन सी सेक्शन की वजह से 1023 FC and it will be taxable in hands of the unit holder. Tax rate क्या रहेगा? Non resident foreign company 5%, other normal tax rate. TDS BUSINESS TRUST को काटना पड़ेगा कौन सी रेट से? अंडर सेक्शन 194 एलबीए टीडीएस का रेट रहेगा non resident foreign company unit holder है तो 5%, अदर है तो 10% की रेट से। अब एक और चीज समझना, यहां पे एक पॉइंट बोलता है कि अगर BUSINESS TRUST में आरईआईटी है, सिर्फ ये आरईआईटी के लिए मैं बोल रहा हूं, अगर BUSINESS TRUST में आरईआईटी है तो आरईआईटी को अगर ओन प्रॉपर्टी पे, उनकी जो सेल्फ ओन इमूवेबल प्रॉपर्टीज रहती है, बहुत बार क्या होता है आरईआईटी के खुद के मॉल होते हैं, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स होते हैं, तो उनकी जो ओन प्रॉपर्टी है उस पे उनको जो रेंटल इनकम मिलता है ना वो इनके हाथ में एग्जेम्प्ट होता है अंडर सेक्शन 1023 एफसीए। मैंने क्या बोला? आरईआईटी, ये सिर्फ आरईआईटी के लिए बात कर रहा हूं। तो आरईआईटी को उनकी ओन प्रॉपर्टी पे रेंटल इनकम मिलता है, वो रेंटल इनकम पूरा एग्जेम्प्ट हो जाता है under section 1023 FCA, but that rental income is taxable in hands of the unit holder. Sir unit holder के हाथ में कौन सी रेट से टैक्सेबल होगा? तो मैं बताऊं नॉर्मल टैक्स रेट से टैक्सेबल होगा। जो यूनिट होल्डर की नॉर्मल टैक्स रेट रहेगी वो नॉर्मल टैक्स रेट से टैक्सेबल होगा। और यहां पे टीडीएस काटना पड़ेगा 194 एलबीए में। टीडीएस का रेट क्या रहेगा? अगर non resident foreign company unit holder है तो टीडीएस का रेट रहेगा rate in force. Rate in force में जो भी नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी के लिए टैक्स रेट होती है वही तुम्हारा उसी रेट से टीडीएस काटना पड़ेगा। बट अगर रेजिडेंट यूनिट होल्डर है तो 10% की रेट से टीडीएस काटना पड़ेगा। अब एक और चीज समझना, जो भी BUSINESS TRUST की अदर इनकम होती है उस पर क्या होगा? जो BUSINESS TRUST है उसकी अदर इनकम होती है वो अदर इनकम पे क्या होगा? तो मैं बता दूं BUSINESS TRUST की जो अदर इनकम होती है ना वो अदर इनकम पे क्या होगा? अगर वो एलटीसीजी 112 वाला है, मींस एलटीसीजी जो है उस पे 20% से टैक्स लगेगा। अगर वो एसटीसीजी ट्रिपल वन ए वाला है तो उस पे 15% से टैक्स लगेगा। और अगर वो एनी अदर इनकम है BUSINESS TRUST की तो उस पे एमएमआर की रेट से टैक्स लग जाएगा। यहां पे एमएमआर ये 35% नहीं रहेगा, एमएमआर है वो तुम्हारा 42 पॉइंट समथिंग आ जाएगा, तो एमएमआर की रेट से टैक्स लग जाएगा। एमएमआर मींस तुम्हारा जो भी 30% प्लस 37 प्लस, प्लस 4% वो तुम्हारी एमएमआर आ जाएगी। तो मैंने क्या बोला, देखो बेटा, अगर BUSINESS TRUST की जो अदर इनकम है, other income means dividend, interest from SPV and REIT का रेंटल इनकम, उनको छोड़ के बाकी जो भी अदर इनकम है, अगर उसमें एलटीसीजी है तो 20% टैक्स लगेगा, एसटीसीजी ट्रिपल वन ए वाला है तो 15% टैक्स लगेगा, और ऑल अदर इनकम है वो एमएमआर की रेट से टैक्सेबल हो जाएगी। और मैं बता दूं जब इस पे ऑलरेडी एमएमआर की रेट से BUSINESS TRUST ने टैक्स भर दिया है तो यूनिट होल्डर के हाथ में सब इनकम एग्जेम्प्ट हो जाती है ड्यू टू सेक्शन 1023 एफडी। 1023 एफडी की रेट से वो, अ, की वजह से पूरा एग्जेम्प्ट हो जाता है। तो एक बात बताऊं मैं आपको, अब इसको ऐसे याद रखो ना, बड़ा सिंपल हो जाएगा कि BUSINESS TRUST के हाथ में ऑल इनकम टैक्सेबल है। BUSINESS TRUST के हाथ में ऑल इनकम टैक्सेबल है, एसपीवी के इंटरेस्ट को छोड़ के और आरईआईटी का रेंटल इनकम को छोड़ के। जो आरईआईटी को रेंटल इनकम मिलता है वो टैक्सेबल है करके, ठीक है, सॉरी वो एग्जेम्प्ट है, और जो एसपीवी से इंटरेस्ट मिलता है वो एग्जेम्प्ट है। बाकी जितनी भी इनकम जो BUSINESS TRUST को होती है वो सब टैक्सेबल है। तो मैंने क्या बोला, ये जो BUSINESS TRUST है, इस BUSINESS TRUST के हाथ में जो भी इनकम आती है वो सब टैक्सेबल है, दो को छोड़ के। एक तो इंटरेस्ट फ्रॉम एसपीवी और दूसरा आरईआईटी को जो ओन प्रॉपर्टी पे रेंटल इनकम मिलता है वो दो एग्जेम्प्ट है due to section 1023 FC and FCA। और मैं बोलूं यूनिट होल्डर के हाथ में हर चीज एग्जेम्प्ट है, यूनिट होल्डर के हाथ में हर चीज एग्जेम्प्ट है, सिर्फ दो ही चीजें टैक्सेबल है। क्या? एक तो इंटरेस्ट फ्रॉम एसपीवी और दूसरा तुम्हारा इंटरेस्ट फ्रॉम जो एसपीवी से आया वो वाला, और अगर आरईआईटी का जो रेंटल इनकम आता है वो टैक्सेबल है। सिर्फ दो चीजें हैं वो टैक्सेबल हो जाती है यूनिट होल्डर के हाथ में। अब एक चीज समझना, जो यूनिट होल्डर है वो यूनिट होल्डर अगर मान लो BUSINESS TRUST की यूनिट बेचता है तो BUSINESS TRUST की यूनिट लिस्टेड होती है in the recognised stock exchange, तो उसको अगर बेचता है लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता है तो वन, वन वन टू ए के हिसाब से मोर देन 1 लाख वाला है वो टैक्सेबल हो जाएगा एट the rate 10%, और अगर शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन होता है तो वो ट्रिपल वन ए में 15% की रेट से टैक्सेबल होगा। तो यूनिट होल्डर जब भी ये यूनिट को बेचेगा, यूनिट होल्डर यूनिट को बेचेगा, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हुआ वन वन टू ए के हिसाब से 10% से टैक्सेबल लग होगा इन एक्सेस ऑफ 1 लाख, और शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन हुआ तो 15% की रेट से टैक्सेबल हो जाएगा अंडर सेक्शन ट्रिपल वन ए। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे सर, यहाँ पे जो BUSINESS TRUST को इनकम होती है, जो BUSINESS TRUST को इनकम होती है और जो यूनिट होल्डर को बांटी जाती है, तो यूनिट होल्डर के हाथ में जो नेचर एंड प्रपोर्शन वो ही लिया जाएगा जो BUSINESS TRUST के हाथ में था। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो BUSINESS TRUST को इस साल में जो इनकम होती है और जो यूनिट होल्डर को बांटी जाती है वो यूनिट होल्डर के हाथ में नेचर एंड प्रपोर्शन सेम लिया जाएगा। जैसे I can take example के BUSINESS TRUST को 100 करोड़ का इनकम हुआ, 100 करोड़ में मान लो 20 करोड़ एसपीवी से इंटरेस्ट था और 80 करोड़ अदर इनकम था। Out of that suppose 50 crore is distributed to unit holder, तो यूनिट होल्डर के हाथ में 10 करोड़ एसपीवी का इंटरेस्ट लेंगे और 40 करोड़ अदर इनकम लेंगे। और I can say that मैं एक यूनिट होल्डर हूं, मुझे जो इस साल 10,000 मिला तो मैं बोलूंगा इस 10,000 में से 2000 इंटरेस्ट फ्रॉम एसपीवी है एंड 8000 अदर इनकम है, मींस 2000 मेरे हाथ में टैक्सेबल होगा और 8000 मेरे हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाएगा। तो मैं बता दूं जो नेचर एंड प्रपोर्शन रहता है वो हमेशा सेम लिया जाता है in hands of the unit holder, जो नेचर एंड प्रपोर्शन उस BUSINESS TRUST के हाथ में था। अब एक और चीज समझना, मैंने आपको एक चीज बताई, मैंने आपको बोला कि भैया ये जो BUSINESS TRUST है, इस BUSINESS TRUST को यहां एसपीवी से जो इंटरेस्ट मिलता है ना, वो इंटरेस्ट इसके हाथ में एग्जेम्प्ट होता है, यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल होता है। मैंने डिविडेंड का क्या बताया? मैंने बोला डिविडेंड के केस में क्या होता है कि ये जो एसपीवी है वो डीडीटी पे कर देती है। एसपीवी डीडीटी पे कर देती है तो उस केस में इन्वेस्ट जो BUSINESS TRUST है, BUSINESS TRUST के हाथ में एग्जेम्प्ट होता है, सब्जेक्ट टू सेक्शन 115 बीबीडीए। अब यहाँ पे लॉ मेकर्स ये बोलते हैं कि अगर ये BUSINESS TRUST जो है, ये BUSINESS TRUST, ये BUSINESS TRUST अगर एसपीवी के 100% शेयर होल्ड करता है, अगर ये BUSINESS TRUST एसपीवी के 100% शेयर होल्ड करता है, एंटायर शेयर कैपिटल है वो अगर एसपीवी की होल्ड करता है, कितनी entire share capital, entire share capital है वो अगर एसपीवी की होल्ड करता है, और भैया एसपीवी ने जो इनकम कमाया वो करंट इनकम में से, करंट इनकम में जिस दिन 100% होल्डिंग हुआ उसके बाद एसपीवी ने जो प्रॉफिट कमाया उसमें से अगर एसपीवी कोई डिविडेंड देती है BUSINESS TRUST को, तो यहाँ एसपीवी को डीडीटी पे करने की जरूरत ही नहीं है। देखो मैंने क्या बोला, नॉर्मली क्या होता है कि एसपीवी जब डिविडेंड देगी तो उस पर डीडीटी पे करेगी और BUSINESS TRUST के हाथ में एग्जेम्प्ट होगा, सब्जेक्ट टू सेक्शन 115 बीबीडीए। अब एक बात बताओ, अगर एसपीवी का entire share capital BUSINESS TRUST held करता है, एसपीवी का entire share capital BUSINESS TRUST held करता है, और जिस दिन 100% शेयर होल्डिंग हुई उसके बाद से अगर जो प्रॉफिट कमाया उसमें से एसपीवी डिविडेंड देती है, तो एसपीवी को डीडीटी पे करने की जरूरत ही नहीं है, 115 वो लगेगा ही नहीं। और मैं बता दूँ वो डिविडेंड एग्जेम्प्ट हो जाएगा in hands of the BUSINESS TRUST as well as the unit holder. Means कहीं पे टैक्स नहीं, इधर डीडीटी भी भरने की जरूरत नहीं, BUSINESS TRUST के हाथ में भी वो डिविडेंड एग्जेम्प्ट और यूनिट होल्डर के हाथ में भी वो डिविडेंड है वो पूरा एग्जेम्प्ट हो जाएगा। You got my point और नॉट? यस। अब एक और चीज समझना, यहाँ पे एक कंसेप्ट आता है that is the sponsor. Sponsor क्या होता है कि जैसे मान लो अपन सब लोग हैं एक एसपीवी के शेयर होल्डर है, अब एसपीवी के शेयर होल्डर है तो अपन क्या करते हैं पता है, BUSINESS TRUST बनाने के लिए पहले एक और चीज ध्यान रखना, ये जो BUSINESS TRUST है उसका एसपीवी कोई कंपनी, इंडियन कंपनी तभी एसपीवी माना जाता है जब BUSINESS TRUST उसमें कंट्रोलिंग पावर रखता है, मींस 50% से ज्यादा का शेयर होल्डिंग रखता है तो ही उस केस में वो एसपीवी बनेगा, अदरवाइज एसपीवी नहीं बनेगा। अब एक एग्जांपल लेते हैं, एक एसपीवी है, एक कंपनी है मान लो जिसको हमको एसपीवी बनाना है, बट 100% शेयर होल्डर अपन है, तो हम लोग क्या करेंगे, अगर BUSINESS TRUST बनाना है तो अपन एसपीवी के शेयर BUSINESS TRUST को देंगे और BUSINESS TRUST अपने को यूनिट देगा। तो आपने एसपीवी के शेयर BUSINESS TRUST को दिए, BUSINESS TRUST ने आपको यूनिट दी। मैं बता दूँ ये ट्रांसफर नहीं माना जाता, इसमें कैपिटल गेन नहीं लगता ड्यू टू सेक्शन 47। मींस आपने, आप स्पॉन्सर हो, आपने एसपीवी के शेयर दिए, BUSINESS TRUST की यूनिट आपके पास आ गई, ये ट्रांसफर नहीं माना जाता, इस केस में आपको कोई टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन एक बात बताओ, जब BUSINESS TRUST की यूनिट बेचेंगे तो, तो टैक्स लगेगा? Answer is yes. कॉस्ट किसका लोगे? एसपीवी के शेयर का। पीरियड ऑफ होल्डिंग कहाँ से लोगे? एसपीवी के शेयर से। पता चला या नहीं चला? चला। तो देखो बेटा, मैंने बोला आप स्पॉन्सर हो, आप एसपीवी के शेयर BUSINESS TRUST को देते हो, BUSINESS TRUST आपको यूनिट दे देता है। आप एसपीवी के शेयर BUSINESS TRUST को देते हो, BUSINESS TRUST आपको यूनिट देता है, ये ट्रांसफर नहीं माना जाएगा, टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन जब भी आप BUSINESS TRUST की यूनिट बेचोगे टैक्स लगेगा। कॉस्ट किसका लोगे? एसपीवी के शेयर का। पीरियड ऑफ होल्डिंग कहाँ से लोगे? एसपीवी के शेयर से। और अगर इंडेक्सेशन होता है तो इंडेक्सेशन भी एसपीवी के शेयर से लोगे, बट इंडेक्सेशन नहीं होगा क्योंकि BUSINESS TRUST की यूनिट जब भी आप बेचोगे तो वन वन टू ए लगेगा और वन वन टू ए के हिसाब से इंडेक्सेशन नहीं होता है। You got my point और not? Yes. अब एक और चीज बताना, BUSINESS TRUST है ना, उसको अपना रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। They have to mandatorily required to file the return, उनको अपना स्टेट रिटर्न है वो मैंडेटरीली फाइल करना पड़ेगा। और एक और चीज बता दूं, जो BUSINESS TRUST है ना, उनको हर साल थर्टीएथ जून तक अपने यूनिट होल्डर को यह बताना पड़ेगा कि उनकी इनकम कौन से नेचर की है, कौन से प्रपोर्शन की है, कितनी इनकम है और कितनी इनकम बांटी गई है। ये सब चीजें बतानी पड़ेगी किसको? BUSINESS TRUST को, यूनिट होल्डर को। कब तक? Thirtieth June of the next year, means previous year complete हो गया, उसके अगले साल थर्टीएथ जून तक करके, ठीक है। और उनको उसको भी बतानी पड़ेगी किसको? इनकम टैक्स अथॉरिटी को, जो भी कमिश्नर रहता है कमिश्नर को भी बतानी पड़ेगी अप टू थर्टीएथ नवंबर तक करके। चलो इस टॉपिक को एक बार मैं वापस से क्विकली रिवाइज करवा रहा हूं, ध्यान देना करके, ठीक है। देखो बेटा, आप ऐसे याद रखोगे, सबसे ऊपर unit holder, unit holder will invest in the BUSINESS TRUST, BUSINESS TRUST will invest in the SPV. SPV से डिविडेंड मिला BUSINESS TRUST को, डीडीटी एसपीवी पे करेगी, उसके हाथ में एग्जेम्प्ट है बट सब्जेक्ट टू 115 बीबीडीए, और वो डिविडेंड यूनिट होल्डर के हाथ में पूरा एग्जेम्प्ट है ड्यू टू सेक्शन 1023 एफडी। अब एक बात समझना, एसपीवी से इंटरेस्ट मिलता है तो वो इंटरेस्ट BUSINESS TRUST के हाथ में एग्जेम्प्ट है due to section 1023 FC, but that interest will be taxable in hands of unit holder at the rate 5% in case of non resident foreign company, and अगर रेजिडेंट है तो उस केस में नॉर्मल टैक्स रेट। टीडीएस कटेगा 194 एलबीए में, नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी को इंटरेस्ट पे किया BUSINESS TRUST ने तो 5%, अगर रेजिडेंट को किया तो 10% की रेट से। अब एक और चीज समझना, आरईआईटी के लिए, सिर्फ आरईआईटी के लिए, आरईआईटी की जो ओन प्रॉपर्टी होती है वो ओन प्रॉपर्टी पे रेंटल इनकम मिलता है, वो पूरा एग्जेम्प्ट है आरईआईटी के हाथ में। आरईआईटी के हाथ में पूरा एग्जेम्प्ट है, but it will be taxable in hands of the in hands of the unit holder. Unit holder के हाथ में टैक्सेबल होगा नॉर्मल टैक्स रेट किससे, नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी है तो भी नॉर्मल टैक्स रेट से। टीडीएस कटेगा 194 एलबीए में, कौन सी रेट से कटेगा? तो एक बात समझना, अगर मान लो non resident foreign company unit holder है तो रेट इन फोर्स से, और अगर रेजिडेंट यूनिट होल्डर है तो 10% से। अब एक चीज समझना, BUSINESS TRUST की जो भी बाकी जितनी भी इनकम होती है, अगर वो एलटीसीजी है तो उस पर 20% से टैक्स लगेगा, एसटीसीजी ट्रिपल वन वाले पे 15% पे, और बाकी जितना भी इनकम है उस पर BUSINESS TRUST को एमएमआर की रेट से टैक्स लगेगा, और जितनी भी ये इनकम है यूनिट होल्डर को जाती है तो यूनिट होल्डर के हाथ में एग्जेम्प्ट हो जाएगी। तो मैं बता दूं, यूनिट होल्डर के हाथ में दो ही इनकम टैक्सेबल है, एक तो जो एसपीवी से इंटरेस्ट आता है वो वाला करके, ठीक है, और दूसरा यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल है कौन सा, रिट का, रिट का रेंटल इनकम करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना, अगर ये BUSINESS TRUST इस एसपीवी का एंटायर शेयर कैपिटल रखता है और एंटायर शेयर कैपिटल जिस दिन होल्ड किया उसके बाद जो प्रॉफिट कमाया उसमें से अगर वो डिविडेंड देते हैं तो उस पर डीडीटी भी पे करने की जरूरत नहीं है, और BUSINESS TRUST के हाथ में जो डिविडेंड है वो भी टैक्सेबल बिल्कुल भी नहीं होगा, उनके हाथ में भी और यूनिट होल्डर के हाथ में, दोनों के हाथ में पूरा एग्जेम्प्ट है। 115 बीबीडीए वगैरह भी यहाँ पे नहीं लगेगा। अब एक चीज समझना, अगर आप स्पॉन्सर हो, आप क्या करते हो कि एसपीवी के शेयर देते हो, BUSINESS TRUST की यूनिट मिलती है, वो ट्रांसफर नहीं माना जाता, टैक्स नहीं लगता। लेकिन जब भी आप BUSINESS TRUST के यूनिट बेचोगे तो उस केस में टैक्स लगेगा। कॉस्ट किसका लोगे, एसपीवी के शेयर का, पीरियड ऑफ होल्डिंग कहां से, एसपीवी के शेयर से, और इंडेक्सेशन तो होता नहीं है तो उसकी बात करने की जरूरत भी नहीं है करके, ठीक है।
उसके बाद मैंने आपको बताया कि क्या करना पड़ेगा। लाइक एक और चीज समझना यहाँ पे, मैंने आपको बोला था कि BUSINESS TRUST अगर एसपीवी का एंटायर शेयर कैपिटल रखता है तो उस पर डीडीटी नहीं लगेगा। लेकिन एक चीज समझना, अगर उसमें कुछ शेयर होल्डिंग गवर्नमेंट वगैरह होल्ड कर रही है, कोई शेयर होल्डिंग है गवर्नमेंट होल्ड करती है, गवर्नमेंट बॉडी होल्ड करती है करके, ठीक है, या फिर कोई गवर्नमेंट के डायरेक्शन से कोई पर्सन होल्ड करता है तो उस केस में चलेगा, कोई दिक्कत नहीं करके, ठीक है। जैसे आई कैन टेक एग्जांपल कि अगर एक BUSINESS TRUST है वो किसी BUSINESS TRUST जो है वो किसी एसपीवी का 93% शेयर होल्ड करता है और 7% अपनी गवर्नमेंट होल्ड करती है तो चलेगा, ये मान लिया जाएगा कि वो एंटायर शेयर कैपिटल उसका होल्ड कर रहा है। You got my point और नॉट? यस। चलो उसके बाद एक topic that is the investment fund. अब ये investment fund क्या होता है? Investment fund जैसे आपने नाम सुना होगा venture capital fund, it's like same only करके, ठीक है। अब एक बात समझना, investment fund में क्या होता है कि यूनिट होल्डर होते हैं और वो investment fund में पैसा लगाते हैं। यूनिट होल्डर होते हैं वो investment fund में पैसा लगाते हैं और investment fund जो, जो भी इनकम होती है वो यूनिट होल्डर को डिस्ट्रीब्यूट करती है। अब यहां पे चीजें समझना बिकॉज इस साल से यहां पे अमेंडमेंट है। अब एक चीज समझना, मैं बता दूं investment fund जो होता है ना उसके हाथ में जो भी इनकम होती है वो सब इनकम एग्जेम्प्ट है एक्सेप्ट पीजीबीपी। पीजीबीपी की इनकम है वो टैक्सेबल होगी investment fund लेवल पे, और यूनिट होल्डर के हाथ में मैं बता दूं जितनी भी इनकम है वो टैक्सेबल होगी पीजीबीपी को छोड़ के। पीजीबीपी को छोड़ के बाकी जितनी भी इनकम है वो यूनिट होल्डर को टैक्सेबल होती है। तो मैं बताऊं investment fund की जो भी इनकम होगी वो सब इनकम एग्जेम्प्ट है पीजीबीपी को छोड़ के। मींस पीजीबीपी है वो टैक्सेबल है investment fund लेवल पे और बाकी सब इनकम टैक्सेबल है यूनिट होल्डर के लेवल पे। अब एक चीज समझना, जब बाकी सब इनकम टैक्सेबल है यूनिट होल्डर के लेवल पे तो जब भी investment fund इनकम देगा यूनिट होल्डर को वो टीडीएस काटेगा। टीडीएस कौन सी सेक्शन में काटेगा? 194 एलबीबी में। टीडीएस का रेट क्या रहेगा? अगर नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी है तो रेट इन फोर्स, और अगर रेजिडेंट है तो 10% की रेट से टीडीएस काटेगा। अब एक चीज समझना, investment fund की टैक्स रेट क्या होती है? तो मैं बता दूं investment fund की जो टैक्स रेट होती है ना वो टैक्स रेट, अब आप बोलोगे investment fund की टैक्स रेट की क्या जरूरत है, investment fund के हाथ में एक पीजीबीपी की इनकम टैक्सेबल है ना, तो investment fund की टैक्स रेट क्या रहती है? अगर investment fund कंपनी या फिर फर्म के फॉर्मेशन में है, जो कंपनी या फर्म के कॉन्स्टिट्यूशन में investment fund है तो 30% की रेट से, और किसी कॉन्स्टिट्यूशन जैसे एओपी बीओआई बना के आपने investment fund बनाया तो उस केस में एमएमआर की रेट से टैक्स लगेगा। तो देखो बेटा मैंने क्या बोला, समझने की कोशिश करना। Investment fund and unit holder, investment fund के हाथ में सब इनकम एग्जेम्प्ट है, पीजीबीपी टैक्सेबल है, कौन सी रेट से? कंपनी पार्टनरशिप फर्म है तो 30%, अदरवाइज है तो एमएमआर। और यूनिट होल्डर के हाथ में ऑल इनकम टैक्सेबल है पीजीबीपी को छोड़ के, ऑल इनकम टैक्सेबल है पीजीबीपी को छोड़ के। अब यहां investment fund जब यूनिट होल्डर को जो भी पेमेंट करेगा उस टाइम पे टीडीएस काटना पड़ेगा। अब एक चीज समझना, टीडीएस कौन सी रेट से काटेंगे? Non resident foreign company unit holder है तो आपका रेट इन फोर्स, और अगर रेजिडेंट है तो 10% की रेट से टीडीएस कटेगा अंडर सेक्शन 194 एलबीबी। अब एक और चीज समझना आप लोग यहां इंटरेस्टिंग पार्ट, देखो बेटा, जो INVESTMENT FUND को इस साल इनकम होती है और जितनी इनकम यूनिट होल्डर को जाती है, उन दोनों का नेचर एंड प्रपोर्शन सेम रहेगा। मतलब जिस नेचर एंड प्रपोर्शन की इनकम INVESTMENT FUND के हाथ में थी वो सेम नेचर एंड प्रपोर्शन है वो तुम्हारे यूनिट होल्डर के हाथ में लिया जाएगा। बट यहां पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट आता है, समझना। इस बार INVESTMENT FUND को 10 करोड़ का इनकम हुआ, कितना हुआ? 10 करोड़ का, बट डिस्ट्रीब्यूट 7 करोड़ किया। कितना डिस्ट्रीब्यूट किया? 7 करोड़। तो भी ये मान लिया जाएगा कि डिस्ट्रीब्यूट 10 करोड़ किया है और पूरा यूनिट होल्डर के हाथ में 10 करोड़ टैक्सेबल होगा। मैंने क्या बोला? INVESTMENT FUND है उसको टोटल इनकम था 10 करोड़ का, out of 10 crore they distributed only 7 crore, out of 10 crore they distributed only 7 crore, then also it is presumed that they distributed total 10 crore and it will be taxable in hands of unit holder. इसका मतलब टीडीएस भी पूरे 10 करोड़ पे कटेगा, because on the last date it is presumed that it is credited to the account of the unit holder. अब एक और चीज समझना आप लोग, अब एक और चीज समझना, सर टीडीएस भी पूरे पे कट जाएगा? Answer is yes. अब एक बात बताओ, अभी आपने इस साल 7 करोड़ का डिस्ट्रीब्यूट किया बट उसके हाथ में टैक्सेबल पूरा 10 करोड़ हो गया। अब नेक्स्ट ईयर वो रिमेनिंग 3 करोड़ अगर आप डिस्ट्रीब्यूट करते हो तो क्या 3 करोड़ पे टैक्स लगेगा? आंसर is no, क्योंकि ऑलरेडी टैक्स लग चुका है। जब ऑलरेडी 10 करोड़ पे लग चुका है तो भैया जब वो 3 करोड़ नेक्स्ट ईयर में आप डिस्ट्रीब्यूट करोगे तो 3 करोड़ पे वापस कोई यूनिट होल्डर को टैक्स नहीं लगेगा। अब एक और चीज समझना, यहां पे एक इंटरेस्टिंग बात यह आती है कि सर एक बात बताओ, अगर INVESTMENT FUND को लॉस हुआ तो क्या होगा? तो मैं बता दूं, INVESTMENT FUND को जो लॉस होता है, लॉस अगर अभी तक पहले लॉ क्या था पता है कि अगर प्रॉफिट होता है, इनकम होती है, तो इनकम में पीजीबीपी का इनकम INVESTMENT FUND के हाथ में टैक्सेबल होगा, बाकी सब इनकम यूनिट होल्डर के हाथ में टैक्सेबल होगी। अगर लॉस होता था तो लॉस INVESTMENT FUND खुद ही सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड करेगा। लॉस जो होता था वो INVESTMENT FUND, FUND खुद ही सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड करेगा। अब एक चीज समझना, इन्होंने इस बार अमेंडमेंट किया और इन्होंने बोला कि अगर देखो पीजीबीपी का लॉस है तो, तो क्या होगा, पीजीबीपी का लॉस है तो, तो INVESTMENT FUND खुद सेट ऑफ और कैरी फॉरवर्ड भी INVESTMENT FUND ही करेगा पीजीबीपी का लॉस, क्योंकि पीजीबीपी की इनकम भी INVESTMENT FUND के हाथ में टैक्सेबल है, तो पीजीबीपी का लॉस हुआ तो भी INVESTMENT FUND खुद ही उसको सेट ऑफ और कैरी फॉरवर्ड भी करेगा। अगर अदर हेड के लॉसेज है तो पहले सेट ऑफ करेगा INVESTMENT FUND, और अदर हेड के कोई लॉसेज है वो पहले डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते थे यूनिट होल्डर में, बट इस साल से बाय प्रीवियस ईयर 1920 से ये अमेंडमेंट किया बाय फाइनेंस एक्ट 2019 निर्मला सीतारमन जी ने, और बोला अगर अदर हेडेड, अदर हेड के लॉसेज होते हैं तो आफ्टर सेटिंग पहले BUSINESS TRUST क्या करेगा, sorry INVESTMENT FUND set off कर देगा अगर उनका कुछ होता है तो जो भी लॉस बचेगा वो लॉस यूनिट होल्डर को पास किया जाएगा, मींस लॉस भी यूनिट होल्डर को दिया जाएगा, इनकम जैसे देते थे वैसे लॉस भी दिया जाएगा। लेकिन एक चीज समझना, लॉस सिर्फ उसी यूनिट होल्डर को दिया जाएगा जिसने लास्ट 12 मंथ तक यूनिट होल्ड की थी।
तो अगर कैपिटल गेन हेड का लॉस है या आईएफओएस का लॉस है या कोई भी लॉस है तो वो लॉस यूनिट होल्डर को पास ऑन किया जाएगा इस साल से। प्रीवियस ईयर 1920 में अगर कैपिटल गेन हेड का वगैरह अगर लॉस होता है या आईएफओएस का लॉस होता है तो वो यूनिट होल्डर को दिया जाएगा, बट उसी यूनिट होल्डर को दिया जाएगा जिसने लास्ट 12 मंथ तक यूनिट होल्ड की थी। You got my point और not? Yes. अब एक और चीज समझना आप लोग, अब एक और चीज समझना, लेकिन सर क्वेश्चन ही आता है कि अगर 12 मंथ तक यूनिट होल्ड नहीं की थी तो लॉस नहीं दिया जाएगा, क्या वो लॉस INVESTMENT FUND खुद कैरी फॉरवर्ड कर सकता है? आंसर is no, ऐसा कहीं क्लैरिटी नहीं है, वो कुछ नहीं कर सकता। मेरे हिसाब से मेरा इंटरप्रिटेशन ये बोलता है वो वाला लॉस लैप्स हो जाएगा, ठीक है। मतलब 12 मंथ तक आपने यूनिट होल्ड की थी, उसी को लॉस है वो लॉस दिया जाएगा, बाकी वाला लॉस है वो छोड़ दिया जाएगा। और पीजीबीपी का लॉस है तो, तो वो INVESTMENT FUND खुद ही उसको कैरी फॉरवर्ड वगैरह करेगा। अब एक और चीज समझना सर, ये अमेंडमेंट तो इसी साल से हुआ, अगर जो पुराने लॉसेस पड़े हैं कैपिटल गेन हेड के वगैरह आईएफओएस के, देखो आईएफओएस के तो कैरी फॉरवर्ड होता नहीं है, बट मान लो कैपिटल गेन का 31 मार्च 2019 को लॉस है, वो लॉस तो INVESTMENT FUND के हाथ में है, क्योंकि पहले तो INVESTMENT FUND खुद सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड करता था लॉस, जो तो 31 मार्च 2019 को पीजीबीपी को छोड़ के अदर हेड के लॉसेस है वो लॉसेस भी यूनिट होल्डर में बांटे जाएँगे जो यूनिट होल्डर 31 मार्च को यूनिट हेल्ड करता है। तो जिसके पास 31 मार्च 2019 को यूनिट है और अगर INVESTMENT FUND level पे जो 31 मार्च 2019 को लॉस पड़ा है वो loss as it is unit holder को दे दिया जाएगा जो यूनिट होल्ड करता है on the 31 March 2019। You got my point और not? Yes. आपको मैंने इससे रिलेटेड काफी एग्जांपल दे रखे हैं, मैंने यहाँ पे 3 एग्जांपल देखे और मैंने 3 साल समझाए रखा है कि भैया 17-18 में क्या होता था, 18-19 में क्या होगा और 19-20 में क्या होगा। और एक बात समझना, जो 31 मार्च 2019 को जो लॉस पड़ा था वो लॉस यूनिट होल्डर को बांटा जाएगा, यूनिट होल्डर फिर उसको सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड कर सकता है, बट भैया यूनिट होल्डर रिमेनिंग पीरियड के लिए ही करेगा। रिमेनिंग पीरियड का मतलब ये होता है कि अगर मान लो उसमें से कैपिटल लॉस था और 4 साल हो चुके थे तो रिमेनिंग 4 साल के लिए वो इन्वेस्टर है वो उसको सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड वगैरह कर सकता है करके, ठीक है। अब एक और चीज समझना, यहां पे जो INVESTMENT FUND है वो INVESTMENT FUND को भी अपना जो रिटर्न फाइल करना है वो रिटर्न फाइल करना मैंडेटरी है। INVESTMENT FUND है वो INVESTMENT FUND को अपना रिटर्न फाइल करना है वो मैंडेटरी है करके, ठीक है। अब एक और बात समझना, next topic is a securitization trust. Securitization trust जो होता है वो क्या होता है, सरफेसी एक्ट वगैरह आप लोगों ने देखा होगा। Securitization trust होता है और उसके इन्वेस्टर होते हैं करके, ठीक है। जैसे एडलवाइज is investor और एडलवाइज का Securitization Trust है। Securitization Trust की जो भी इनकम होती है सिक्योरिटाइजेशन एक्टिविटी से वो पूरी एग्जेम्प्ट होती है, लेकिन इन्वेस्टर के हाथ में जो इनकम होती है वो सब टैक्सेबल होती है। अब एक बात बताओ, इन्वेस्टर के हाथ में इनकम टैक्सेबल होती है नॉर्मल टैक्स रेट से और Securitization Trust के हाथ में इनकम है वो एग्जेम्प्ट हो जाएगी। अब एक बात बताओ, Securitization Trust जब भी यूनिट होल्डर को इनकम देगा तो वो इनकम पे कौन सी रेट से टीडीएस काटना पड़ेगा? तो टीडीएस में ऐसा है कि अगर मान लो नॉन रेजिडेंट फॉरेन कंपनी को दिया तो, तो रेट इनफोर्स, अगर रेजिडेंट इंडिविजुअल एचयूएफ को दिया तो 25% की रेट से, और अगर रेजिडेंट अदर पर्सन को दिया तो 30% की रेट से SECURITISATION TRUST है वो टीडीएस काटेगा। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे, जैसे SECURITISATION TRUST की इस बार जो इनकम होती है और इन्वेस्टर को जो इनकम जाती है उसका नेचर एंड प्रपोर्शन सेम लिया जाएगा। लेकिन इसमें भी वही वाला फंडा जो INVESTMENT FUND में था, क्या इनकम 10 करोड़ की हुई उसमें से डिस्ट्रीब्यूट 7 करोड़ की है तो भी 10 करोड़ पूरा टैक्सेबल होगा। बट 10 करोड़ अगर इस बार टैक्सेबल हो गया तो नेक्स्ट ईयर जो रिमेनिंग 3 करोड़ है वो क्या टैक्सेबल होगा? Answer is no, because accrual basis पे टैक्सेबल हो चुका है तो वापस रिसिप्ट बेसिस पेमेंट बेसिस पे टैक्सेबल है, वो टैक्सेबल नहीं होता है। You got my point और नॉट? यस। अब एक और चीज समझना है यहाँ पे, SECURITISATION TRUST है उसको भी अपना SECURITISATION TRUST को रिटर्न तभी फाइल करना है जब उनका SECURITISATION TRUST का एग्जेम्पशन लेने से पहले वाला इनकम बेसिक एग्जेम्पशन से ज्यादा है तो। अब एक और चीज समझना, मैंने आपको तीन चीजें बताई, एक तो मैंने BUSINESS TRUST, INVESTMENT FUND और SECURITISATION TRUST, ये जो तीनों लोग हैं इन तीनों लोगों को अपना जो यूनिट होल्डर है ना, वो यूनिट होल्डर को एक स्टेटमेंट फर्निश करना पड़ेगा, एक स्टेटमेंट देना पड़ेगा यूनिट होल्डर को कि भैया हमारी इनकम कौन से नेचर की थी, क्या था, और वो कब तक देना पड़ेगा, थर्टीएथ जून तक। जो financial year, next financial year आएगा उसका थर्टीएथ जून तक, और बेटा सीआईटी पीसीआईटी को भी थर्टीएथ नवंबर तक वो स्टेटमेंट देना पड़ेगा। You got my point और not? Yes. So this is the completion of three topic आपके जो इन रॉ टॉपिक, इन रो थे topic, BUSINESS TRUST, INVESTMENT FUND, SECURITISATION, थोड़े टेक्निकल टॉपिक है बट आप उसको एक बार करोगे और इस बार मैंने जो क्वेश्चंस डाले हैं वो क्वेश्चन से आप देखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। INVESTMENT FUND का मेरे को लगता है इस बार क्वेश्चन आ सकता है क्योंकि वो लॉसेज वगैरह का झंझट आएगा, तो INVESTMENT FUND का क्वेश्चन है वो आपके एग्जाम में आ सकता है। सो बेटा थैंक्स अ लॉट। आज का रिवीजन लेक्चर यहीं तक रहेगा, अगले लेक्चर में अपन पढ़ेंगे जो भी ट्रस्ट है, मैट है, एएमटी है, एसईजेड है, वो अपन अगले लेक्चर में लेंगे। तो अगला रिवीजन लेक्चर जिसमें पाँच टॉपिक अपन लेंगे, बेसिकली पहला taxation of the charitable religious trust लेंगे, उसके बाद एक्रिएटेड इनकम लेंगे, मैट लेंगे, एएमटी लेंगे और एसईजेड लेंगे। वो पाँच टॉपिक अगले रिवीजन लेक्चर में अपन लेंगे। So thanks a lot people, पढ़ाई करते रहो अच्छे से करके, ठीक है। और भैया पढ़ते रहो, और कुछ ऑप्शन नहीं है, खुश रहो, अच्छे लोगों के साथ रहो, पॉजिटिव लोगों के साथ में रहा करो, नेगेटिव लोगों से दूर रहा करो और खुश रह के पढ़ा करो। टेंशन लेके पढ़ोगे कुछ याद नहीं रहेगा करके, ठीक है। खुश होके और अपने आप को एकदम पॉजिटिव रख के, मोटिवेट रख के और पढ़ाई किया करो, ठीक है। चलो थैंक्स अ लॉट पीपल, आज के लिए इतना बहुत है।